माननिय प्रधानमंत्री जी आपके उच्साह पूर्ण प्रेरग उद्वोधन से सभागार में उच्सव का माहौल बन गया है इस सभागार में उपस्थित हजारों चात्र चात्राओं के अलावा विश्व भर के 25 देशों से 30 करोट से अधिक चात्र शिक्षक एवं अभिभावक इससे लाभानवित हो रहे हैं मान्यवर आपके आशिरवाद एवं अनुमती से अब हम सभी विद्यार्थियों, शिक्षकों एवं अभिभावकों के लिए संयुक्त लाग दायक प्रशनों की श्रिंखला का आरम करना चाते हैं आएए अब प्रधान मंत्री जी के अनुमती से बढ़ते हैं परीक्षा पे चर्चा दो हजार बीस की विशिष्ट आकर्शन की ओर मान्यवर, देश की आन बान शान की भूमी, राजस्थान के PDS Secondary School की कक्षा दस्वी की छात्रा यश्री यहाँ उपस्तित है और आपसे मारदर्शन चाती है अपना प्रशन पूछिए यश्री अपना प्रशन पूछिए यश्री तो इसके मारव में हमारा बहुत बार मूड आफ हो जाता है So sir, please motivate us and give some suggestions to face the exams without any stress and nervousness Thank you धन्यवादी यश्री, मानिवर प्रधान मंत्री जी यश्री यह जानना चाती है कि बोड की परिक्षाओं के विचार उनका मूड आफ कर देता है वह कैसे अपने आपको परिश्रम करने के लिए प्रेरित करें मैं सोच रहा था नवजवानों का तो मूड आफ होना ही नहीं चाहिए लेकिन क्या कभी हमने सोचा है कि मूड आफ क्यों होता है अपने खुद के कारण से कि बाहर की परिस्तिती से ज्यादा तर आपने देखा होगा कि अधिक्तम केश में दिमाग खराब होता है मूर आफ हो जाता है काम करने का मन नहीं करता है उसमें बाहर की परिस्तितियां ज्यादा जिम्मेवार होती है जैसे माने आपने माँ को कहा कि माँ मैं पढ़ रहा हूं छे बजे मुझे कुछ चाय वगर मिल जाए देखना तो आप पड़ रहे हैं बड़ी मस्ति से लेकिं बीच-बीच में गड़ी देखते हैं छे बजे की नहीं बजे तो गड़बड वहीं से शुरू होती है और फिर माँ को आने में देर हो गई वो पंदरा मिनेट अंदर से तुफान खड़ा हो जाता है माँ समझती क्या है उसको समझ नहीं है मैं दस्वी की अग्जाम है मुझे पढ़ना है मैंने चाय बजे चाय के लिए बोला था मुड पका यही होता है न अब सोचने का तरीका दूसरा यह सब हुआ लेकिन अगर आपने यह सोचा करें मा इतनी मेहनत करती है मेरी इतनी चिंता करती है जरूर कुछ हुआ होगा कि मा छे बजे चाय नहीं ले पाई तकलीप में होगी मैं जरूर देखूं मा को कुछ हुआ तो नहीं है मुझे बताईए मूर आप होगा कि मूर चार्ज हो जाएगा क्यों क्योंकि आपने अपनी अपेक्षा को इतना अपने साथ नहीं जोड दिया कि जिसके कारण वो अपेक्षा पूरी न होते ही एकदम से मूर डाउन हो जाता है अगर हम आदत बना दे अपने देखा होगा कि हम पाच्छे दोस्तों ने कोई खेलने का कारकम बना दिया खेलने के लिए जा रहे है लेकिन एक साथी अभी आया नहीं हम लोगों को जाना है जल्दी जाना है अपने देखा होगा कि उन पाच्छे जो पहुँच गए हैं उसमें दो ऐसे होंगे जो छटपट आएंगे यहार आया ने यहार आया ने अपना मन का कैसा हम मेनेजमेंट करते हैं कि मूड का साथ जहां तक मोटिवेशन रिद्धी मोटिवेशन का सवाल है जीवन में शायद ही कोई अशा विक्ति हो जिसको इन चीजों से गुझरना नपड़ता हो हर किसी को इस दौर से गुझरना ही पड़ता है बार बार गुझरना पड़ता है कभी कुछ करने के लिए बहुत मोटिवेटर होते हैं कभी एकदम से असफलता मिली तो डी मोटिवेट हो जाते हैं अब आप देखिए चंद्रयान आप सब रात को जाग रहे थे चंद्रयान को भेजने में आपका कोई कॉट्रिबिशन था क्या नहीं था लेकिन आप ऐसा ही मन लगा के बैटे बज़े से आपने ही किया है किया कि ऐसा होता तक नहीं होता और जब नहीं हुआ तो आप सब के सब साइंटिर्स अगवार्ट पूरे हिंदुस्तान एक प्रकार से डी मोटिवेट हो गया नहीं हो गया था अब सब रात को जाग रहे थे कभी-कभी बिफलता हमको ऐसा कर देती है उस दिन मैं भी महां मोजूद था कुछ लोगों मुझे मैं आज सिक्रेट बताता हूँ कुछ लोगों मुझे बताया था कि मोदी जी आपको वहां इस कारका में नहीं जाना चाहिए क्योंकि इसमें कोई शौरिट ही नहीं है आप जाएंगे और फेल हो गया तो क्या करोगे मैंने का इसलिए मुझे जाना चाहिए और जब लास कुछ मिनट से मैं धे रहा थाएं स्यंटिस्टों के चेहरे पर बडलाव दिख रहा है कि बडलाव दिख रहाए एक तुसरी के दरह ऐसमें टेख रहा है मैं संज्या कुछ अन्होंिट हम साइंटिस्ट हो hani तो कुरा संभा तॉट अठा नहीं ता कि उनके चेह से लगा कुछ अन्होनी हो रही है पिर तोड़ी देर में आकर करके उन्होंने मुझे बताया मैंने का ठीक आप ट्राय कर रहे हैं करिए मैं बैठा हूं फिर एक दस मिनिट के बाद उनों के बताया साब नहीं हो रहा है तो फिर मैं कुछ साइंटिस्टों के साथ वहां बैठा कुछ बाते की अंदर भी जाकर के थोड़ा चक्कर लगाया चिंता मत कीजिया असा करके फिर मैं रात को करीब तीन बज गए थे अपने होटल पे गया लेकिन मैं चैंज से बैठने पाया है कि सोने का मन नहीं करता था हमारी जो पीएमों की टीम है तो अपने कमरे में चली गई थी कि आधा पोना घंटा इसे ही बिताया मैं चकर काट रहा था तो मैंना आप ऐसा करो और सब को बुलाओ तो फिर जो बेचार शो गए थे उनको बुलाया मैंना का देखिए सुवे हम को जाना है लेकिन हम कारकम बदल कर देंगे शुवे हम जल्दी नहीं जाएंगे देर से जाएंगे और इन साइंटिस्टों को रात के तीन बज गए है लेकिन क्या सुवे साथ साथ आज बजे इखटे हो सकते हैं कि मैं मिलना चाहता हूं मैं जा सकता था सुवे उटकर के चला जाता और जिस देश में कोई नोटिस में ही करता कोई ज़वरत भी नहीं थी मैं खुद को समझानी पा रहा था और इसलिए मैं सुवे उन साइंटि को जितनी सराना की जा सकती है कि देश के सपनों की बाते की एक पूरा माहूल बदल गया और वहां बढ़ला इसा नहीं है पूरे हिंदुस्तान का बदल गया जिस घटना ने और बाद में क्या हुआ सब आपने टीवी पे देखा हैं मैं कहना नहीं चाहता हूँ कहने का मतलब यह है कि हम विफलताओं में भी सफलता की सिख्षा पा सकते हैं हर प्रयास में हम उत्साह भर सकते हैं और किसी चीज में आप विफल गए हैं इसका मतलब यह है कि अब आप सफलता की और चल पड़े हैं अगर मही रुख गए फिर तो कितने ही ट्रैक्टर लगा दे आपको खीचे के लिए नहीं निकल सकते हो यह खुद ताय करो तो आप निकल सकते हो और इसलिए मोटिवेशन डी मोटिवेशन आपको मालूम होगा दो हजार एक में सार कलकता माएं इंडिया और और ऑस्ट्रेलिया का क्रिकेट मैट था तब आप लोग तो आपने से कुछ लोग होई जिनका जन्म भी नहीं होगा और एसी स्थिती हो गई भारतिय टीम ऑस्ट्रेलिया के साथ खेल अभी ऑस्ट्रेलिया के टीम यहां पर है तो 2001 में ऑस्ट्रेलिया और भारत का कौलकता मैच था फॉलोन होना पड़ा बुरे हाल थे दुबारा खेलने आये तो फटाफट विकेट जाने लगी सारा माहूल डीमोटिवेशन का था ओडियंस भी नाराजगी अपनी व्यक्त करती ही रहती है भूल जाती है कि मेरे अपने खेल रहे हैं ज़रा उत्सा बढ़ा हो लेकर तब एक क्या आउट हो गया देखो लेकिन आपको याद होगा राहूल द्रवीड और बिबियस लक्ष्मन इन दोनों ने उस पीछ पर जो कमाल किया ऐसे धीरे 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 तक शाम तक खेल को खीटते चले गए सारी परिस्तित्य को उलट कर दिया इतना ही नहीं वो जीत करके आ गए मैच को महुल पुरा डी मोटिवेशन का था लेकिन एक संकल्प कैसे हार सकते जूट जूट जाएंगे जूजेंगे बाल एक एक बाल के साथ खेल ताकत दिखाएंगे परणाब दिया तो 2002 में भी आपने देखा होगा भारत की टीम बेस्ट इंडीज खेलने गई थी तो उस समय हमारे का अच्छे बालर अनिल कुमले उनको एक बांसर से चोट आई और पुरा जड़बा तूट काफी पटिया मटिया मात करके और पेन आप समझ सकते हैं यहां जब चोट लगते हैं तो दात में थोड़ा सा भी दर्द होता है कितना होता है अब सिती एथिक के अनिल बॉलिंग कर पाएंगे और नहीं कर पाएंगे लेकिन उन्होंने दर्द की परवा नहीं की रोते नही है ठीक है दर्द होता है तो होता है जीतनी पटियां लगा सकते हैं लगाएं बाइदान में उतरे और आपको पता होगा कि उस समय बारा लारा की विकेट लेना यहने बड़ा एच्विमेंट माना जाता था और ब्लाउन लारा की विकेट लेकर इन्होंने मैच का पूरा चि इतना बड़ा कारण बन जाता है, ऐसी अनेक घटना है आपके सामने होगी, जिसको देखकर कि आप टाय कर सकते हैं, कि मैं इमोशन्स को मैनेज करने का मेरा तरीका, उस पर देखने का इसा करता है, उस पर निरबर करता है, अगर इसको हमने कर लिया, तो मूर आफ होगा, लेकिन फिर भी आप पल दो पल में उसको मैनेज भी कर लेंगे, और फिर आप उसी स्वस्तमन से अपनी बात को आगे बढ़ा सकेंगे, धन्यवाद आपको.